TAG TV updates you about corona situation in Canada and around the globe. Daily Canadian News Bulletin in Hindi and Urdu only at TAG TV.
Canada में क़यामत खेज़ गर्मी, ब्रिटिश कोलंबिया में 233 हलाक। सिर्फ एक दिन में कनाडा के सूबे ब्रिटिश कोलंबिया में हीट वेव से 100 से ज़ायद हलाकतें हुई। वेस्टर्न कनाडा में गर्मी का 126 साल रिकॉर्ड टूट गया। ऑन्टेरियो हुकूमत का इस्लामोफोबिया के ख़िलाफ़ बड़ा फैसला, तीन लाख डॉलर खर्च किए जाएंगे। सूबाई हुकूमत की जानिब से नए आने वाले महाजरीन के लिए भी सरमायाकारी की जाएगी। कनाडा में अवामी हलकों का कनाडा डे की तकरीबात मनसूख करने का मुतालबा। अवाम की जानिब से मुतालबा कदीम कबाइल से इजहार यकजहती के लिए किया गया है। कंजर्वेटिव पार्टी ने तकरीबात मनसूख करने की मुखालफत की है। कनाडा भर में कोरोना वायरस के फैलाव में मामूली कमी, मरीजों की मजमूई तादाद चौदह लाख चौदह हज़ार सात सौ छत्तीस तक जा पहुँची। हलाकतें छब्बीस हज़ार दो सौ तिहत्तर हो गईं। जर्मन फौज का अफगानिस्तान से इनखला मुकम्मल, तालिबान का गजनी शहर पर बड़ा हमला। अफगान फोर्सेस के साथ लड़ाई जारी, मरकज़ी बाज़ार में दुकानें बंद हो गईं और कर्फ्यू का समा है। दुनिया भर में कोरोना केसेस की तादाद 18 करोड़ 26 लाख से तजावुज़ कर गई। ऑस्ट्रेलिया में डेल्टा वेरिएंट का फैलाव जारी। न्यू साउथ वेल्स बुरी तरह मुतासिर। फ्रांस में भी डेल्टा वेरिएंट के केसेस में तेज़ी आ गई। हेडलाइंस आपने जानी और अब खबरें तफसील के साथ।
ग्रीनिश हैंड सैनिटाइजर ना ऑयली ना स्टिकी ना बदबू और मुकम्मल अब्जॉर्प्शन और हाथ नर्म, मुलायम और साफ। आज ही अपनी करीबी फार्मेसी से ख़रीदें या हमारी वेबसाइट पर ऑर्डर करें। www.greenish.com।
कनाडा के सूबे ब्रिटिश कोलंबिया में जुम्मे से अब तक हीट वेव के सबब मरने वालों की तादाद 233 हो गई है। गर्मी की लहर मजीद कई रोज़ तक जारी रहेगी। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
सर्द तरीन मुल्क कनाडा में क़यामत खेज़ गर्मी से निज़ाम ज़िंदगी मफलूज हो गया है। अचानक और गैर मामूली गर्मी से कनाडा के सूबे ब्रिटिश कोलंबिया में जुमे से अब तक मरने वालों की तादाद दो सौ तैंतीस हो गई। शदीद गर्मी से निज़ाम ज़िंदगी मुतासर हुआ है, जबकि गर्मी का एक सौ छब्बीस साल रिकॉर्ड टूट गया। हुक्काम ने अमवात में इजाफे का खदशा ज़ाहिर किया है। तारीख में पहली बार सर्द तरीन इलाके में दर्जा हरारत उनचास अशारिया पाँच डिग्री सेंटीग्रेड तक पहुँचा है। रिपोर्ट्स के मुताबिक सिर्फ ब्रिटिश कोलंबिया के शहर वैंकूवर में उनहत्तर अचानक अमवात रिपोर्ट हुई।
हब्स और घुटन से दम तोड़ जाने वाले अफराद में ज़्यादातर बूढ़े और बीमार शामिल हैं। सर्द तरीन इलाकों में गर्मी से एयर कंडीशंस की मांग बढ़ गई। वैंकूवर कनाडा के सर्द तरीन इलाकों में से एक है और इसीलिए लोगों के घरों में एयर कंडीशंस नहीं थे। माहिरीन मौसमियात के मुताबिक दर्जा हरारत गुज़िश्ता जुमे से बढ़ना शुरू हुआ था। कनाडा में मजीद कई रोज़ तक शदीद गर्मी की लहर जारी रहने की पेश गोई की गई है। दूसरी जानिब एनवायरनमेंट कनाडा ने ऐलान किया है कि जी टी ए के इलाकों में आइंदा चंद दिनों में मौसम शदीद गर्म और मरतूब रहेगा। इस दौरान शदीद बारिश और सैलाब आने का भी खदशा है। ऐलान के मुताबिक जी टी ए के मुतल्लिका इलाकों में तेज़ हवाओं के साथ बारिश और दर्जा हरारत बढ़ने के खदशात हैं। महकमे ने शहरियों से हिफाजती इंतजामात पर अमल करने की अपील की है।
कैनेडियन सूबे ओंटेरियो में हुकूमत की जानिब से स्कूलों में इस्लामोफोबिया से लड़ने की कोशिश में दो मुस्लिम तंजीमों को तीन लाख डॉलर दिए जाएंगे। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
कैनेडियन सूबे ओंटारियो में हुकूमत की जानिब से स्कूलों में इस्लामोफोबिया से लड़ने की कोशिश में दो मुस्लिम तंजीमों को तीन लाख डॉलर दिए जाएंगे। यह ऐलान इस वक्त सामने आया है जब लंदन ओंटारियो में एक मुसलमान घराने के चार अफराद को गाड़ी से कुचल कर हलाक कर दिया गया था। पुलिस के बकौल यह कत्ल नफरत अंगेज़ और मुस्लिम दुश्मनी पर मबनी जज्बात के तहत किए गए थे। वज़ीर तालीम का कहना था कि ये बात नाकाबिल कबूल है कि मुस्लिम तलबा को स्कूलों में इम्तियाज़ी सलूक का सामना करना पड़ता है। लंदन हमले ने कनाडा में मुसलमानों के ख़िलाफ़ पाए जाने वाले नस्ल परस्ताना जज्बात पर कौमी सतह पर बहस व मुबाहिसा किया और इस्लामोफोबिया से निमटने के लिए कार्रवाई का मुतालबा किया। सूबे के वज़ीर तालीम स्टीफन लीचे का कहना है कि दो लाख पच्चीस हज़ार डॉलर से मुस्लिम एसोसिएशन कनाडा में असातिज़ा, तलबा और वालिदैन के लिए इस्लामोफोबिया के बारे में शऊर उजागर करने के लिए डिजिटल वसाइल की मदद से प्रोग्राम तैयार करेंगे। बकिया रकम कनाडा के मुसलमानों की कौमी कौंसल में जाएगी ताकि नए आने वाले मुस्लिम कम्युनिटी के अफराद को अपने इस नए मुल्क में रहने बसने में मदद मिल सके। दूसरी जानिब ऑन्टेरियो हुकूमत ने मुल्क में आने वाले नए मुहाजिरीन के लिए सरमायाकारी का फ़ैसला किया है ताकि उन्हें अच्छी नौकरी हासिल करने में आसानी हो सके। इस सिलसिले में हुकूमत की जानिब से उन्नीस मनसूबों में सात अशारिया सात मिलियन डॉलर खर्च किए जाएंगे, जिससे सत्ताईस सौ के करीब मुहाजिरीन इस्तिफ़ादा हासिल कर सकेंगे।
कनाडा में अवामी हलकों की जानिब से कनाडा डे की तकरीबात मनसूख करने का मुतालबा किया जा रहा है, जबकि मुकामी हुकूमतों की जानिब से भी इस सिलसिले में गौर व खौज़ किया जा रहा है। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
कनाडा में अवामी हलकों की जानिब से कनाडा डे की तकरीबात मनसूख करने का मुतालबा किया जा रहा है, जबकि मुकामी हुकूमतों की जानिब से भी इस सिलसिले में गौर व खौज़ किया जा रहा है। कनाडा की कंजर्वेटिव पार्टी कनाडा डे की तकरीबात मनाने के हक में है, जबकि दीगर कई कम्युनिटीज़ चंद दिन पहले रिहायशी स्कूलों में बच्चों की बाकियात दरियाफ्त होने पर मुतासिरा बिरादरी के गम के एहतराम में कनाडा डे की तकरीबात मनसूख करने का सोच रही हैं। यकम जुलाई को कनाडा डे पर आतिशबाजी और तकरीबात के इनेकाद पर मुल्क भर से मुख्तलिफ रहनुमाओं ने सवाल उठाए हैं, जिनमें शुमाली मैनिटोबा का कस्बा चर्चिल, नेज़ सस्केचुआन का शहर मीलवेल और मेडुलिक शामिल हैं, जिन्होंने ऐलान किया था कि इस दिन के लिए आतिशबाजी और परेड का प्रोग्राम नहीं है। ऑन्टेरियो के प्रीमियर डग फोर्ड ने पीर के रोज़ भी ऑन्टेरियन से कहा है कि जो कुछ हुआ है उस बारे में कनाडा डे पर गौर करें। डग फोर्ड ने कहा कि कोई भी मुल्क अपनी विरासत की जांच पड़ताल के लिए खड़ा नहीं होता है, लेकिन माजी में होने वाली गलतियों से जो भी तकलीफ महसूस हुई है उसे एक बेहतर मुस्तकबिल की तामीर के मुहर्रिक के तौर पर इस्तेमाल करना चाहिए। अल्बर्टा की मेंबर पार्लियामेंट मिशेल रेम्पल गार्नर ने सोशल मीडिया पर इस हवाले से शाया हुए एक मजमून का जवाब देते हुए लिखा कि मकामी लोग कैलगरी से मुतालबा करते हैं कि वो कनाडा के दिन की तकरीबात मनसूख करें। उनका कहना था कि कदीम कबाइल की आवाज़ों, उनकी नसीहतों को सुनना चाहिए और उन पर अमल करना चाहिए। यकम जुलाई को हमको कनाडा डे मनाने के साथ साथ माजी के वाक़े पर भी गौर करना चाहिए।
ऑन्टेरियो सूबे में कोरोना केसेस की तादाद सबसे ज़्यादा है। सूबे भर में कोरोना वायरस से मुतासर होने वालों की तादाद पाँच लाख चवालीस हज़ार सात सौ तेरह तक जा पहुँची है। मज़ीद तफसीलात इस रिपोर्ट में।
कनाडा भर में कोरोना वायरस के फैलाव में मामूली कमी देखने में आ रही है। मुल्क भर में कोरोना केसेस चौदह लाख से तजावुज़ कर गए। कनाडा भर में कोरोना के मरीजों की मजमूई तादाद चौदह लाख चौदह हज़ार सात सौ छत्तीस तक जा पहुँची है, जबकि हलाकतें छब्बीस हज़ार दो सौ तिहत्तर हो गईं, जबकि तेरह लाख इक्यासी हज़ार सोलह अफराद सेहतयाब हो चुके हैं। ऑन्टेरियो सूबे में कोरोना केसेस की तादाद सबसे ज़्यादा है। सूबे भर में कोरोना वायरस से मुतासिर होने वालों की तादाद पाँच लाख चवालीस हज़ार सात सौ तेरह तक जा पहुँची है, जबकि हलाकतों की तादाद नौ हज़ार एक सौ चौवन है। ऑन्टेरियो हुकूमत के तर्जुमान ने ऐलान किया है कि ऑन्टेरियो आइंदा चंद दिन में कोरोना इकदामात के तहत नए मरहले में दाखिल हो जाएगा, जिसके बाद लोगों को बहुत से शोबों में आसानी हासिल हो जाएगी। कनाडा में कोरोना वायरस के सबब सबसे ज़्यादा हलाकतें क्यूबैक सूबे में हुई हैं, जहां कोरोना वायरस के मजमूई केसेस की तादाद तीन लाख चौहत्तर हज़ार सात सौ इकतीस है, जबकि सूबे में कोरोना वायरस के बायस होने वाली हलाकतों की तादाद ग्यारह हज़ार दो सौ सात तक पहुँच चुकी है। कैनेडियन सूबे अल्बर्टा में केसेस की तादाद दो लाख से तजावुज़ कर गई। सूबे में दो लाख इकतीस हज़ार नौ सौ ग्यारह अफराद कोरोना वायरस से मुतासिर हुए हैं, जबकि दो हज़ार दो सौ निन्यानवे अफराद हलाक हो चुके हैं। ब्रिटिश कोलंबिया में केसेस की तादाद एक लाख सैंतालीस हज़ार पाँच सौ अठहत्तर तक जा पहुँची है, जबकि सूबे में कोरोना वायरस से होने वाली हलाकतों की तादाद एक हज़ार सात सौ चौवन है।
अफगानिस्तान से जैसे जैसे गैर मुल्की अफवाज वापस जा रही है, साथ ही साथ तालिबान ने भी ज़्यादा से ज़्यादा इलाकों का कंट्रोल संभालना शुरू कर दिया है। इस हवाले से मज़ीद जानते हैं।
अफगानिस्तान से जैसे जैसे गैर मुल्की अफवाज वापस जा रही है, साथ ही साथ तालिबान ने भी ज़्यादा से ज़्यादा इलाकों का कंट्रोल संभालना शुरू कर दिया है। अफगान मीडिया के मुताबिक बीस साल तक अफगानिस्तान में तैनात रहने के बाद जर्मन फ़ौज का वहाँ से इनखला मुकम्मल हो गया और गुज़िश्ता रोज़ आखिरी जर्मन फौजी भी अपने मुल्क वापस रवाना हो गया। जर्मनी की वज़ीर दिफा एंग्रिड क्रॉम कारिन बावा ने बताया कि जर्मन फ़ौज का आखिरी सिपाही भी बाहिफाजत अफगानिस्तान से वापस जर्मनी अपने घर पहुंच गया। उन्होंने अफगानिस्तान में दो हज़ार एक से तैनात रहने वाले डेढ़ लाख से ज़्यादा फौजियों का शुक्रिया अदा किया।
जिन्होंने जंग में हिस्सा लिया और उन पर फ़ख्र का इजहार किया। इन डेढ़ लाख में जर्मनी के 1100 फौजी शामिल थे, जिनमें से उनसठ जंग में हलाक हुए, जो दूसरी जंग अजीम के बाद जर्मन फौज की सबसे ज़्यादा हलाकतें हैं। दूसरी जानिब गैर मुल्की अफवाज के इनखला के साथ ही तालिबान ने भी अपने हमलों में इजाफा कर दिया है। कुछ ही रोज़ पहले उन्होंने कंदूज़ में ताजिकिस्तान की सरहद पर मुकम्मल कब्ज़ा कर लिया था। अब उन्होंने मुल्क के वस्ती शहर गजनी पर कब्ज़ा करने के लिए एक बड़ा हमला किया है और वहाँ अफगान फोर्सेस के साथ एक खौफनाक लड़ाई जारी है। अफगान हुक्काम के मुताबिक अगरचा सूबा गजनी में तालिबान का पहले से गहरा असर रसूख है, लेकिन अब मरकज़ी शहर पर उन्होंने मुख्तलिफ सिमतों से बहुत ही खौफनाक हमला किया है। गजनी को कंधार से मिलाने वाली मरकज़ी शाहराह पर झड़पें जारी हैं। शहर के शेख अजल और गंज समेत मुख्तलिफ इलाकों में चौकियों के नज़दीक लड़ाई में शिद्दत आ गई है, जिसके बायस मरकज़ी बाज़ार में दुकानें बंद हो गई हैं और कर्फ्यू का समा है। सड़कें बंद हैं और मवासलाती राब्तों में खलल पड़ रहा है, जिसके बायस जानी नुकसान की सही इत्तलात मौसूल नहीं हो रही। अप्रैल में नेटो ने अफगानिस्तान से अपने सात हज़ार फौजी वापस बुलाने का ऐलान किया था, जबकि अमरीकी सदर जो बाइडन ने अमरीकी फ़ौज के मुकम्मल इनखला के लिए ग्यारह सितंबर की हतमी तारीख दी है। मई के शुरू से तालिबान ने अफगान फ़ौज के ख़िलाफ़ एक बड़ी जंगी मुहिम छेड़ी है, जिसमें उनका कहना है कि अब अफगानिस्तान के चार सौ अजला में से नब्बे पर मुकम्मल कंट्रोल हासिल हो चुका है।
ऑस्ट्रेलिया में कोरोना की भारतीय किस्म डेल्टा वेरिएंट का फैलाव जारी है। हालिया वबा से रियासत न्यू साउथ वेल्स बुरी तरह मुतासर हुई है। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
ऑस्ट्रेलिया में कोरोना की भारतीय किस्म डेल्टा वेरिएंट का फैलाव जारी है। हालिया वबा से रियासत न्यू साउथ वेल्स बुरी तरह मुतासर हुई है, जबकि रियासत में कोरोना के मकामी मुंतकली के बाईस नए केसेस रिपोर्ट हुए हैं। डेल्टा वेरिएंट पर काबू पाने के लिए सिडनी समेत चार बड़े शहरों में सख्त लॉकडाउन नाफिज है, जबकि ऑस्ट्रेलिया में हर दो में से एक शख्स कोरोना पाबंदियों के ज़ेर असर है। दूसरी जानिब फ्रांस में भी डेल्टा वेरिएंट के केसेस में तेज़ी आ गई, जबकि मुल्क में रिपोर्ट होने वाले कोरोना केसेस में बीस फ़ीसद डेल्टा वेरिएंट के केसेस रिपोर्ट हो रहे हैं। इंडोनेशिया में कोरोना केसेस बढ़ने पर ऑक्सीजन की तलब भी बढ़ गई, जबकि अस्पतालों में मरीजों के इजाफे से गुंजाइश ख़त्म होने लगी है। दुनिया भर में कोरोना वायरस से मुतासरा अफराद की मजमूई तादाद अट्ठारह करोड़ छब्बीस लाख से बढ़ गई, जबकि उनतालीस लाख चौवन हज़ार नौ सौ छत्तीस अफराद जान की बाजी हार चुके हैं। दुनिया भर में कोरोना से सेहतयाब होने वालों की तादाद सोलह करोड़ बहत्तर लाख से ज़ायद और फ़आल केसेस की तादाद एक करोड़ चौदह लाख चौंतीस हज़ार से ज़ायद है। अमरीका में कोरोना से मरने वालों की कुल तादाद छः लाख उन्नीस हज़ार नौ सौ अस्सी तक पहुँच गई है, जबकि तीन करोड़ पैंतालीस लाख सत्ताईस हज़ार से ज़ायद मुतासिर हैं। भारत में कोरोना से मुतासिर अफराद की तादाद तीन करोड़ तीन लाख बासठ हज़ार से ज़ायद है और तीन लाख अट्ठानवे हज़ार चार सौ चौरासी अफराद जान की बाजी हार चुके हैं। ब्राज़ील में कोरोना से मुतासिर अफराद की तादाद एक करोड़ पचासी लाख तेरह हज़ार से ज़ायद हो गई और पाँच लाख सोलह हज़ार से ज़ायद अफराद हलाक हो चुके हैं। फ्रांस में सत्तावन लाख बहत्तर हज़ार आठ सौ चवालीस अफराद मुतासिर और एक लाख ग्यारह हज़ार सत्तावन अफराद जान की बाजी हार चुके हैं। तुर्की में चौवन लाख बीस हज़ार से ज़ायद अफराद कोरोना से मुतासिर और उनचास हज़ार छः सौ सत्तासी हलाक हो चुके हैं। सऊदी अरब में कोरोना से मुतासर अफराद की तादाद चार लाख छियासी हज़ार से ज़ायद हो गई है और सात हज़ार से आठ सौ अड़तालीस अफराद हलाक हो चुके हैं।
TAG TV के पाकिस्तान स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। मज़ीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए TAG TV.
Subscribe TAG TV YouTube channel and press the notification button.